हाई दोस्तों स्वागत आप सब का मेरी चैनल में दोस्तों आजम बात करने वाले हैं बालू के बारे में जी हाँ दोस्तों आजम इस वीडियो में आपको बालू के बारे में कुछ रोचक जानकारी देंगी उमीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगी वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज मीरा चैनल सिस्क्राइब कर लीजिए चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं मदारी की ताल पर नाचने वाला बालू कोन नहीं जानता आज इस आर्टिकल में बालू के बारे में ही बात करते हैं बालू वैसे तो शान जानवर होते हैं लेकिन जंगली बालू बेहद ही खतरनाक हो सकते हैं और इनसानों को नुकसान भी पहुंचा देते हैं और खास कर दुरूविय बालू जो मासाहारी होते हैं तो आईए इस दुरूविय बालू के बारे में जानते हैं बालू एक मासाहारी जानवर होता है और इन्हें मचलिया खाना बेहद ही पसंद होता है बालू के चार पैर होते हैं लेकिन अपने आगे के पंजों का इस्सेमाल हाथ की तरह वो करते हैं बालू अपने पिछले पैरों पर खड़ा भी हो सकता है बालू के पैरों में नाखुन बड़े और तेज होते हैं जो किसी भी जानवर का शिकार असानी से कर सकते हैं बालू दो परकार के होते हैं दुरुविय बालू ग्रिजली बालू जबकि ग्रिजली बालू, ब्राउन बियर बूरे रंके होते हैं और इनका वजन 360 किलो और लंबाई 7 फूर्ट तक हो सकती है धुरूविय बालू के बाल ग्रिजली बालू से यादा बड़े हो सकती हैं बालू नदियों और तलाबों के असपस रहते हैं भारत में बालू हिमाल्य परवत की लाखों में पाई जाते हैं भारतिय बालू की छाती पर वी आकार का निशान देखा जाता है और ये बूरे काले रंके हो सकते हैं दोस्तों बालू के सुंगने की शक्ती बहुत ही यादा तेज होती है और यह कई किलोमेटर दूर से भी अपने शिकार को सुंग सकता है बालू पेड़ों पर असानी से चड़ जाते हैं और ये अच्छे तैरात भी होते हैं यादातर बालू गुफाओं में रहना पसंद करते हैं बालू की आठ परजातियां अभी तक ग्यात हैं इनमें से छे परजातियां सरवाहारी होती हैं एक बालू का दिल एक मिन्ट में 40 बार दड़कता है लेकिन जो बालू शीत निंद्रा में होते हैं उनका दिल एक मिन्ट में 8 बार दड़कता है दुरुव्य बालू दर्ती के आरक्टिक शेत्र में पाई जाते हैं क्लोबल वार्मिंग के कारण दुरुव्य बालू के संख्या में काफे गिरावड दर्ज की गई है बालू अकेले में ही रहते हैं बच्चा पैदा करने के लिए नर और मादा बालू साथ होते हैं बच्चा मादा के साथ कुछ समय तक ही रहता है बालू के उमर 30 साल तक की होती है बालू में एक परजाती सूरे बालू की होती है जिसके पंजे सबसे बड़े होते हैं और इनकी जीब 9 इंच से यादा लंबी होती है बालू का शरीर काफी बारी होता है लेकिन ये फिर भी तेज दोड़ने में माहिर होता है इनकी रफ़तार 64 किलोमीटर प्रती गंटा की होती है बच्चों का खिलोना टैडी बियर भी बालू ही होता है बालू के टांगें कमान की तरह होती है जो उनका संतूलन बनाई रखने में मदद करती है दुरूवय बालू पानी में 8 फूट तक की चलंग लगा सकता है बालू अफरीका महादीप में नहीं पाया जाता ये केवल अमरीका, यूरोप और एशिया महादीपों पर ही पाया जाता है अमरीका के 98 फिस्दी बूरे बालू अलास्का में रहते हैं बालू शिरीर से काफी भारी होता है और लंबा चोड़ा इसका शिरीर होता है बर फीले इलाकों में रहने वाले बालू मासाहारी होते हैं दुरूवय बालू बारत की एक अनोठी पर जाती है जो अपने निवास्तान में जीवित रहने के लिए काफी कठोर पर्यास करती है दुरूविय बालू हमारे ग्रैंपर सबसे कठोर वातावर्ण में जीवित रहने के लिए अच्छी तरह से अनुकूलित जीव है साथ ही इनके मोटे फर्क के साथ इनके पास वसा की भी एक प्रत होती है जिसे बलंबर कहा जाता है जो इनके शिरीर को ठंडी हवा और ठंडे पानी से बचाती है दुरुविय बालों की उपरी चमडी के नीचे काली चमडी होती है जो इस जीव के शरीर को बीतर से गरम रखती है मादा दुरुभियवालू अपने शावकों को नुवंबर के और दिसंबर के महीने में ही जनम देती है इन महीनों में होने वाली कडाके की सरदी इन शावकों को चनम के समय से संगरशील बना सकती है अब तक का सबसे बड़ा पोलर बियर 209 पाउंड का वजन का था और 1960 में उत्री पश्चमी अलास्का में पाया गया था दुरुविय वालू बारत की अनोखी पर जाती है दुरुविय वालू आमतोर पर हर पांच से चार दिनों के बीतर नया शिकार करते हैं दुरुविय वालू के पैर काफी कठोर होते हैं जो इने बरफ पर फिसलने में इनकी सहायता करते हैं नर्द दुरुविय वालू एकांट में रहना पसंद करते हैं वे परजजन के लिए ही मादा वालू के साथ आते हैं मादा दुरुवय बालू अपने बच्चों के साथ ही रहना पसंद करती है एक परिवार की तरहीं अपनी जिम्मेदारी वे निबाते है पोलर भी अरकिशावकों का जनम के समय उनका वजन 45 किलोगराम हो सकता है दुरुवय बालू जल के अंदर काफे गंटों तक पूरे दिन पी त्यार सकता है दुरुवय बालू को सबसे बड़ी और सबसे बड़ी परजाती का गोरबी हासिल है जो पिछले दो पैरों पर खड़े होने के बाद 10 फीट तक लंबे हो सकते है वेग्यनिकों का तो मानना है कि दुरुवय बालू लगबग काफी साल पुरानी पर जाती है दुरुवय बालू बरफ से लुड़क कर खुद को साफ कर सकते हैं पोलर बीर केक्समू को सिल्योट के नाम से जाना जाता है दुरुवय बालू आमतोर पर हर चार से पान दिन के अंदर ही नया शिकार डोंडते हैं एक स्वस्थ नर्द दुरुवय बालू का वजन 680 किलो तक हो सकता है मादा दुरुवय बालू आमतोर पर मेल पोलर बीर के मुकाबले लगबग आदे वजन की ही होती है दुरुवय बालू अपना दिकान समय समुन्दर में ही व्यतियत करते हैं वेगानिकों के अनुसार वर्तमान में पोलर बीर की कुल संख्या लगबग 20 लाख है जिसमें से 95% दुरुवय बालू आरक्टिक महादीप में ही देखने को मिलते हैं कनाड़ा के कैलगरी में 1988 के शीत कालिन ओलंपिक का शुवारम दुरुवय बालू के द्वारा ही किया गया था पोलर बीर के समान में परतेक वर्ष स्ताई फर्वरी को इंटरनेशनल पोलर बीर डे मनाया जाता है दुरुवय बालू जमीन पर 40 किलोमेटर प्रतिगंटा और पानी में 10 किलोमेटर प्रतिगंटा की रफदार से दोड़ सकता है दुरुवय बालू अपने शिकार की गंद एक मिल दूर से ही पहचान लेता है पोलर बीर मासाहारी जीवों की श्रैनी में आने वाला चनवर है जिसका पसंदिदा शिकार जल में रहने वाली सील्स होती है तो दोस्तों ये थी पोलर बीर के बारे में कुछ खास जानकारी उमीद करते हैं आपको ये बातें नहीं देखने को मिली होंगी तो इससे आप लोग पोलर बीर के बारे में और ये आदाच्छे से जान सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगियो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और प्लीज मेरा चैनल सेस्क्राइब कीजिए दन्यवाद दोसों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखना बाई बाई दोसों वीडियो जाए लूट वाइस वीडियो तोस्ताइब कीजिए और रखना